नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका uphaar Classes में। प्रीवियस वीडियो हम लोगों ने ये देखा था कि सेंटेंस कितने टाइप के होते हैं, जिसमें हमने ये समझा था कि सेंटेंस आपके टोटल थर्टीन टाइप्स के होते हैं, जो कि बेसिकली यूज होते ही होते हैं। होते तो कई सारे तरीके के हैं और डिफाइन करना सिस्टमेटिकली कि ये इतने टाइप के रियल में होते हैं तो I think मेरे लिए तो पॉसिबल नहीं है। अगर आपके लिए पॉसिबल तो आप कमेंट कर सकते हो। और ये फ्री क्लासेस चल रही जो कि पेड क्लासेस हैं, फ्री में पढ़ा रहा हूं ताकि हर एक व्यक्ति इस बात के लिए योग्य हो सके कि हाँ वो उसको भी इंग्लिश आती है। और उम्मीद मैं करता हूं आपने मेरी सारी वीडियो देख ली होंगी, नहीं देखे तो आप सारी वीडियो सिस्टमेटिक देखना, क्योंकि बीच से अगर देखोगे तो आपको शायद समझ में ना आए। तो प्लेलिस्ट में जाना, फ्री पेड वीडियोस करके जो प्लेलिस्ट बनी उसमें देखना आप, आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। सिस्टमेटिक देखना, लाइन टू लाइन बाय लाइन देखना तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बीच से पढ़ाना आपका, आपको आता है तो आपको समझ में आएगी मेरी बात। अदरवाइज आप ये कहो कि पता नहीं क्या पढ़ा रहे हैं, तो उस चीज से बचने के लिए आप लाइन से पढ़िए और नोट्स बनाते चलिए ताकि आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी उससे। तो हमने पहले ही देखा था कि सेंटेंसेस आपके तेरह तरीके के होते हैं, इसमें डिक्लेरेटिव सीखा था, फिर हम लोग इंटेरोगेटिव, सिंगल, डबल सीखा, और आपका क्वेश्चन टैग वाला सीखा, इनडायरेक्ट इंटेरोगेटिव हम लोग सीखा, यहाँ पर इंपरेटिव के सारे तरीके सीखे जो पॉसिबल तरीके से बन सकते हैं। अब उसके बाद आता है नंबर exclamatory सेंटेंस का। exclamatory सेंटेंस वे सेंटेंस जो सडन फीलिंग होती है, जब भी आपको कोई अचानक से फीलिंग हो तो वो आपका कहलाता है exclamatory सेंटेंस। विस्मयादि बोधक वाक्य इसको हिंदी में बोलते हैं। अब इसमें कितने टाइप होते हैं, कितने तरीके होते हैं, वो मैंने अपनी जितनी कोशिश हो सकती थी वो मैंने सारी कोशिश इसमें डाल दी है। तो चलिए आइए देखते हैं। पहला आपका होता है जॉय। जब भी किसी खुशी होती है तो वो कुछ ऐसा शब्द बोलता है, हुर्रे, हा हा, कुछ इस तरह से वो वर्ड्स बोलता है, तो ये जॉय वाले वर्ड्स हैं। अच्छा एक बात और है, जितना मैं समझा रहा हूं आपको शुरुआत से लेकर अभी तक, आपको ये चीज नोटिस करनी है, ये चीज समझनी है कि जब मैं आपको एडवांस लेवल का पढ़ाऊंगा तब मैं ये कहूंगा कि भाई ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम लोग पढ़ रहे हैं। अब मैंने कहा इस डायरेक्ट का इनडायरेक्ट जब बनाएंगे तो हुर्रे की जगह हम लोग एक्सक्लेम्ड विद जॉय लगाएंगे। तो अब ये कहोगे हुर्रे शब्द के लिए जॉय क्यों आया, सौरव क्यों नहीं आया, और दूसरा शब्द क्यों नहीं आया, कंटेम्प्ट क्यों नहीं आया। तो वहां पर आपको ये याद रखना कि मैंने इस वाले लेक्चर में ये बताया था कि हुर्रे एक अच्छा शब्द है, और अच्छे शब्द के लिए हमेशा जॉय वर्ड आता है, अच्छा शब्द आता है, फीलिंग वाले अच्छे शब्द आते हैं। तो मेरे लेक्चर को याद भी करना है, केवल समझना नहीं है, याद भी करना है, ताकि मैं जब आपको एडवांस पढ़ाऊं तो ये सारी चीजें कनेक्टेड रहें एक दूसरे से, क्योंकि जो भी कनेक्शन है वो एक दूसरे का आपस में जुड़ा हुआ है। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आप सोचोगे टाइम वेस्ट हो रहा है, तो चलिए लेक्चर पर ध्यान देते हैं।
तो जब भी हुर्रे या हा हा शब्द आपका आएगा तो ये अच्छा वर्ड होता है। जैसे कि hurray I have been selected, अरे वाह मैं तो सेलेक्ट हो गया, मुझे जॉब मिल गई। फिर देखिए नेक्स्ट, सौरों के लिए होता है अलास, आह, हा, इस तरह के जो वर्ड है, जैसे ओ शब्द है, मैंने लिखा नहीं इसमें O, O word, O time, O life, तो वो संबोधन के लिए वहां पर है ओ केवल वर्ड। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड जो आते हैं मैंने लिखे नहीं है, लेकिन आप लोग स्टडी कीजिए। तो जब भी बुरे शब्द होंगे तो उनमें ये सारे शब्द आएंगे, जैसे कि अलास she has gone, अरे वो तो चली गई, दूर चली गई, दुनिया चली गई, जो भी आपका वर्ड वहां पर फीलिंग है वो आप वहां पे ला सकते हैं। लेकिन अलास का मतलब बुरा, जो हमें पसंद नहीं था। नेक्स्ट नेक्स्ट आप सरप्राइज अगर हो तो ओ, what, how word का हम लोग यूज करते हैं। exclamatory सेंटेंस जो उसमें ये एक्सक्लेमेशन मार्क जरूर ही लगाना चाहिए, तभी ये क्लियर होगा ये exclamatory सेंटेंस है, अदरवाइज वो या तो अफर्मेटिव होगा या नेगेटिव होगा या फिर इंटरोगेटिव होगा। तो जैसे कि what a joke, क्या जोक किया तुमने, how nice, तो how nice यहाँ पे एक्सक्लेमेटिव हमारा मार्क भी है दोनों में और हमारी दोनों सेंटेंस what से शुरू हुए, एक हाउ से शुरू हुआ है। अब ये इंटरोगेटिव क्यों नहीं है, एक क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है। इंटरोगेटिव सेंटेंस की पहचान ये होती है कि डब्ल्यू एच वर्ड के ठीक बाद अगर हमारी वर्ब आए और वर्ब के ठीक बाद सब्जेक्ट आए और साथ ही साथ लगा हो लास्ट में क्वेश्चन मार्क, तो वो इंटरोगेटिव है। और अगर हमारे वर्ड से हाउस सेंटेंस शुरू हो रहा है, लास्ट में exclamatory सेंटेंस का जो मार्क लगा हुआ है अगर वो है तो वो सेंटेंस कहलाएगा exclamatory सेंटेंस। I think आपको मेरी बात क्लियर हो रही होगी। एक बार कमेंट कर दीजिए ताकि मुझे पता चल जाए कहां समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। फिर कंटेम्प्ट, किसी की मुझे निंदा करनी तो निंदा के लिए फाई फाई, छी छी, बोश, सेम सेम, जब ये कोई वर्ड्स बोलता है तो उसका मतलब वो वहां पर एक तरीके से उसके लिए बुरे शब्द यूज कर रहा है, उसकी निंदा कर रहा है। जैसे कि fie fie, she has done this, छी छी उसने यह काम कर दिया, इतना बुरा काम कर दिया। नेक्स्ट ग्रीटिंग्स, जब भी किसी से मुलाकात होती तो या जब भी किसी को हम तारीफ उसकी पुल बांधते हैं तो ब्रेवो बहुत बढ़िया, वेल डन बहुत बढ़िया, bravo you have won the cup, बहुत बेहतरीन, तुमने ये कप जीत ही लिया आखिर में। तो जब भी किसी को ग्रीटिंग्स, किसी को तारीफ करनी हो, किसी के लिए अच्छे शब्द यूज करने हो, उसकी तारीफ में पुल बांधने हो, तो वो ब्रेवो वेल डन ऐसे हम लोग कह के उसको बोलते हैं। फिर नेक्स्ट आपका है कॉलिंग। जब भी किसी को बुलाते हैं तो कैसे बुलाते हैं, हेलो या हे, इस करके हम इस तरह सब लोग शब्द हम लोग बोलते हैं, उसको पुकारते हैं। जैसे हे कम here, कहते अरे यहाँ पे आना, तो अरे या फिर हे, जो इशारा करते हैं हम लोग कॉलिंग के लिए, बुलाने के लिए, वो आपके कहलाते हैं कॉलिंग वर्ड्स बोलेंगे exclamatory सेंटेंस में। तो हे कम here, तो यहाँ पर हे लगाया है। नेक्स्ट अटेंशन, ध्यान देने के लिए, जैसे लिसन, लो, हश, ऐसे बोलते हैं हम लोग। बिहोल्ड, बिहोल्ड सब जॉन सॉरी विलियम वर्ड्सवर्थ की जो सॉलिटरी रीपर है तो उसमें बिहोल्ड वर्ड आया है, अगर आपको याद होगा जो।
थोड़ा ग्रामर अगर लेटर जाए तो बताइए सॉलिटरी रीपर किस ईयर में पब्लिश हुई थी और इसका जॉनर क्या है, ये बैलेड है कि लिरिक है? कंट्रोवर्सी क्वेश्चन ने पूछा लास्ट वाला। तो जब भी आपको ऐसे वर्ड्स दिखाई देंगे तो वो अटेंशन वाले होते हैं, जैसे कि लिसन कम here, बोलती है हेलो कम here, तो हेलो है, लिसन है, जब हम लोग ऐसे करके बोलते हैं ना तो उसका मतलब अटेंशन, ध्यान दो। तो ये आपके सारे सारे सेंटेंस कहलाएंगे exclamatory सेंटेंस, जो आपके काम में कहां पर आएंगे, ये आपके काम में आएंगे इंटरोगेटिव वाले, सॉरी जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट है सेंटेंस उसमें काम में आएंगे। फिर नेक्स्ट अपना आता है exclamatory एक्सटेंडेड। ये क्या है एक्सटेंडेड, ये कौन से नई वाला है, वाला नहीं है, ये आपकी एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए है। कुछ वर्ड्स जो अपने आप में exclamatory सेंटेंस का भी काम करते हैं, इन शब्दों के अलावा जो हमने अभी पढ़े थे, कौन से वाले, ये वाले, इनके अलावा कुछ और है वो पढ़ना है। तो एक्सटेंडेड वाला होता है एक्स्ट्रा। तो देखते हैं जैसे what, what sentence में exclamatory सेंटेंस का भी काम करता है, वहां पर बना देता है उसको। कैसे, what a tasty food, कितना बेहतरीन खाना है, क्या बेहतरीन खाना नहीं, कितना बेहतरीन खाना है। तो यहाँ पर जो है आपका exclamatory मार्क भी लगा है और what a tasty food, कितना स्वादिष्ट भोजन है, इस तरह से सेंटेंस को बना रहा है exclamatory. What tall boys, कितने लंबे लड़के हैं, कितने लंबे, एकदम आश्चर्य के लिए यहाँ पर हो रहा है। What a speech Ram delivered, क्या बेहतरीन स्पीच राम ने दी है। हाउ भी काम करता है, जैसे how nice, कितना अच्छा है। How nice the dress is, dress कितनी बेहतरीन है। अब ये बनते कैसे, उनके स्ट्रक्चर क्या है, भी मैं आपको बताऊंगा अलग वीडियो में। फिलहाल थोड़ा सा बस पहचान लीजिए कि हाँ ये ऐसे दिख रहा है तो इसकी इसका चेहरा ऐसा है और ये ऐसे काम करता है, इतना पहचान लीजिए केवल। फिर how perfectly he work, उसने कितनी बेहतरीन तरीके से एकदम कायदे से काम किया है। सो भी काम करता है सेंटेंस में exclamatory का, जैसे कि सो काइंड ऑफ you, बस आपकी मानता है, आपकी दया है। You are so nice, आप कितने अच्छे हो। आप ध्यान देना, सो लगाओगे ऐसे सेंटेंस में तो यहाँ पे exclamatory मार्क आएगा। अगर आपको फुल स्टॉप लगाना है तो आपको सो की जगह फिर वेरी का यूज करना होगा, याद रखिए। वेरी लगाओगे तो फुल स्टॉप आएगा, सो लगाओ तो exclamatory मार्क लगाना पड़ेगा, ये आपको ध्यान देना था यहाँ पर। और सच भी काम करता है, जैसे सच अ नाइस पर्सन, एक अच्छा व्यक्ति है वो वास्तव में। He is such a wise person, एकदम अच्छे बुद्धिमान व्यक्ति है वो। सच गुड पोएट्री, एक अच्छी टाइप की पोएट्री, एक अच्छी टाइप की कविता। फिर इसके बाद आते हैं optative सेंटेंसेस। optative सेंटेंस क्या होते हैं, जिसमें हम किसी के लिए आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं, उसको उसको दुआएं देते हैं तरीके से, जैसे कि मे गॉड ब्लेस you, ईश्वर आपकी मदद करे, ईश्वर आप पर कृपा करे, दया है। तो यहाँ पर देखिए मे आगे आया है तो ये इंटरोगेटिव सेंटेंस नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे फीलिंग आ रही है दया वाली। दूसरी बात, यहाँ पे exclamatory मार्क भी होना ही होना चाहिए। दूसरी बात, लिव लॉन्ग, लंबी उम्र जियो। आप सोच रहे हो कि exclamatory में भी एक्सक्लेमेशन मार्क आया था, इसमें भी आया था, फिर फर्क क्या है? उस इसमें हम लोग दुआएं देते हैं किसी, इसमें मे का यूज होता है या फिर सेंटेंस वर्ब से शुरू होता है, लेकिन लास्ट में लगता है exclamatory मार्क, ये याद रखिए।
लिव लॉन्ग आरपीएम, हमारे प्रधानमंत्री जो वो लंबी उम्र जियो को ऐसा हम लोग आशीर्वाद, ऐसी दुआएं देते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में लगाया आपका exclamatory मार्क, साथ में सेंटेंस शुरू हुआ है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से। फिर इसके बाद सेंटेंस कुछ और आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोग जो पढ़े हैं एक तरीके से हम लोग उन पर ध्यान दें तो वो simple सेंटेंस कहलाते हैं। जैसे कि simple सेंटेंस वो सेंटेंस होता है जिसमें एक सब्जेक्ट एक फाइनाइट वर्ब हो। फाइनाइट वर्ब क्या होता है? फाइनाइट वर्ब वे वर्ब होती है जो सब्जेक्ट के हिसाब से या फिर या फिर टेंस के हिसाब से चेंज हो। जैसे कि मैंने बोला यू तो आर आएगा और ही बोला तो इज आएगा। अगर मैंने बोला कि ही प्लेड तो प्लेड के ही के संग में प्लेड आया, सेकंड फॉर्म पास्ट का। You played अभी भी प्लेड आया, ही के संग में भी प्लेड आया, यू के साथ में भी प्लेड आया। तो सिंगुलर प्लूरल का काम खत्म हो गया, टेंस वाला काम शुरू हो गया। तो ऐसी कोई सी भी वर्ब जो सब्जेक्ट या टेंस के हिसाब से चेंज, उसको बोलते हैं फाइनाइट वर्ब या फिनिट वर्ब। ऐसी कोई वर्ब जो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट और टेंस के हिसाब से चेंज ना हो उसको बोलते हैं नॉन फाइनाइट वर्ब। ये बहुत डिटेल में पढ़ी है बहुत अच्छी तरीके से। वैसा कोई सेंटेंस जिसमें सब्जेक्ट और एक फाइनाइट वर्ब है और ऑब्जेक्ट हो या ना हो, कॉम्प्लीमेंट हो या ना हो, डजेंट मैटर, वो कहलाता है simple सेंटेंस। कैसे? I know him, मैं उसको जानता हूं, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट कहलाएगा आपका simple sentence. It is going on right now, फिलहाल तो ये चल रहा है, जारी है। सेंटेंस हमारा कैसा है? simple है। फिर इसके बाद आती है कंपाउंड सेंटेंस। ये क्या होता है? कंपाउंड सेंटेंस में एक प्रिंसिपल क्लॉज कम से कम, फिर बीच में लगा होगा एक आपका कंजंक्शन, कौन सा? कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, फिर एक और होगी प्रिंसिपल क्लॉज। ऐसे समझ लीजिए कि दो simple सेंटेंस है, दो simple सेंटेंस और बीच में कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन लगा हुआ है जो इन दो सेंटेंस को आपस में जोड़ रहा है, वो कहलाता है कंपाउंड सेंटेंस। अगर आपको अब यही नहीं पता कि प्रिंसिपल क्लॉज क्या होती है, कंजंक्शन कौन कौन से, तो प्रीवियस वीडियो देख लेना क्लॉज वाले आप लोग। और मेरे प्लेलिस्ट में यहाँ तो मैंने कंजंक्शन के ऊपर प्रिंसिपल क्लॉज, सबऑर्डिनेट क्लॉज और कोऑर्डिनेट क्लॉज के ऊपर मैंने बहुत डिटेल में एक वीडियो बनाया, लगभग थर्टी मिनट का होगा, वो देख लेना, उससे आपका काम चल जाएगा। बाकी मैं और उससे अच्छा बनाने की कोशिश अभी करूंगा। तो दो simple सेंटेंस अपने पास है, बीच में लगा दिए कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, तो वो कहलाएगा कंपाउंड सेंटेंस। ऐसे समझ लीजिए। जैसे he is wise एक sentence, he pass the examination दूसरा सेंटेंस, बीच में किसने जोड़ा? सो ने। सो हमारा कौन सा कंजंक्शन है? कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। क्यों? For, and, nor, so, but, yet, ये आप कहलाते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, जिसमें सो आया तो बीच में लगा सो। दो simple सेंटेंसेस को जोड़ा है कंजंक्शन ने तो ये कहलाएगा कंपाउंड सेंटेंस। क्यों? क्योंकि ये हमारा कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है।
अच्छा, इसके बाद फिर एक और देखते हैं, मेक अ हेस्ट, जल्दी करो, एक सेंटेंस। कौन जल्दी करो? तुम, क्योंकि इंपरेटिव सेंटेंस अभी बताया था मैंने। You will miss the train, नहीं तो तुम्हारी ट्रेन छूट जाएगी। अब किसने जोड़ा? अदरवाइज। अदरवाइज कौन सा कंजंक्शन? अदरवाइज हमारा कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। डिटेल में पढ़ेंगे किसी और वीडियो में। तो दो सेंटेंस को जोड़ने के लिए बीच में लगाया कंजंक्शन, तो ये अपना कहलाएगा कंपाउंड सेंटेंस। इसके बाद आते हैं फिर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो होते हैं वो सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से बने होते हैं, जिसमें तीन बातें होती हैं, noun clause, adjective clause and adverb clause. जो नाउन का काम करे नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव का काम करे एडजेक्टिव क्लॉज, मौसम सॉरी समय, स्थान, तरीका या बहुत सारे कारण बताए या रीजन बताए या कुछ भी करे, कंट्रास्ट करे वहां पर, तो वो कहलाता है एडवर्ब क्लॉज। जैसे कि इसमें एक प्रिंसिपल क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज का मतलब एक सेंटेंस अपने पास हो, दूसरा सबऑर्डिनेट क्लॉज हो, यानी कि अपने पास दो सेंटेंस हो और बीच में लगा हो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कहलाएगा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। जैसे कि this is the man, ये वही आदमी है, who who आई, जिसको मैंने दस हजार रुपए दिए, ये वही आदमी जिसको मैंने दस हजार रुपए दिए। तो अगर आपको मेरे वो वीडियो देखा हुआ है तो आपको याद होगा कि हुम मैंने बताया था बीच में। अगर दो सेंटेंस मैंने जोड़े और बीच में डब्ल्यू एच वर्ड आगे जोड़ने के लिए, तो उतना हिस्सा ये वाला पूरा पार्ट कहलाएगा सबऑर्डिनेट क्लॉज, ये वाला, और ये वाला कहलाएगा प्रिंसिपल क्लॉज, और ये पूरा सिंगल सेंटेंस कहलाएगा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। परेशान मत होइए, नहीं समझ में कोई दिक्कत नहीं, बस अब वीडियो में लगातार लाइन से देखिए तो आपको एक ही बार थोड़ी थोड़ी क्लियर होने लगेगी। और वैसे भी कठिन चीजें एक बार शायद समझ में नहीं आती, जहां तक मेरी मानना है। देखते रहिए। This is the book, यह वही किताब है विच I bought yesterday, जो मैंने कल खरीदी। तो यह वही किताब है, एक सेंटेंस, I bought yesterday दूसरा सेंटेंस, किसने जोड़ा? विच ने। किस किसके साथ में है विच? इस वाले सेंटेंस साथ में। तो ये पूरा सेंटेंस कहलाएगा आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज, और जिसके साथ में कुछ भी नहीं लगा वो कहलाएगा प्रिंसिपल क्लॉज। I think आपको बातें क्लियर हो रही होगी। इसका लास्ट अपने जो थर्टीन नंबर का जो स्ट्रक्चर है उसको बोलते हैं मिक्स्ड सेंटेंस। लोग इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं, compound and complex सेंटेंस के नाम से भी इसको जानते हैं। तो देखते हैं एग्जांपल्स। इसमें मिनिमम दो प्रिंसिपल क्लॉज, कहने का मतलब क्या है कि इसमें दो simple सेंटेंस हो कम से कम जो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जुड़े हो, और एक सबऑर्डिनेट क्लॉज होना चाहिए। मतलब अपने पास कम से कम तीन सेंटेंस हो, समझ लीजिए। पहला दूसरा सेंटेंस के बीच में लगा हो आपका कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, और जो दूसरा और तीसरा सेंटेंस को जोड़ रहा हो बीच सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। I think आपको थोड़ा बहुत समझ आ रही होगी बात। एक और देखिए स्ट्रक्चर, कम से कम आपका दो कंपाउंड सेंटेंस हो, या कह सकते हैं दो प्रिंसिपल क्लॉज हो जो जुड़ा हो कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, और एक सबऑर्डिनेट क्लॉज हो। कम समझ आया हो? एग्जांपल्स देख लेते हैं, कोई बात नहीं। देखिए एग्जांपल, I want to crack the paper, ये पूरा सेंटेंस मैंने बीच में गैप दिया ना, वो समझिए अभी। मैं पेपर को क्रैक करना चाहता था, एंड he supported me, और उसने मेरा सहयोग भी दिया, which was good, जो कैसा था, अच्छा था। किसके लिए अच्छा था? वो मेरे लिए अच्छा था। I wanted to crack the paper, ये सेंटेंस एक है, principal clause. He supported me दूसरा सेंटेंस किसने जोड़ा? एंड ने जोड़ा। एंड कौन सा कंजंक्शन है? हमारा कंपाउंड वाला कंजंक्शन यानी कि कोऑर्डिनेटिव कंजंक्शन है। तो दो को जोड़ा कोऑर्डिनेटिव कंजंक्शन है, तो ये वाला पार्ट अपना कैसा कहलाएगा? Coordinate sentence, sorry compound sentence, या फिर इसको जोड़ा है कोऑर्डिनेटिव कंजंक्शन ने। और which was good for me, अब was good for me, it was good for me मतलब ये मेरे लिए अच्छा था, तो इट को हटा के विच लगा दिया। अब इन दोनों सेंटेंसेस को इन दोनों सेंटेंसेस को किसने जोड़ा अगले सेंटेंस से? ये दो सेंटेंस और अगला सेंटेंस यहां से लेके यहां तक किसने जोड़ा? विच ने जोड़ा। विच हमारा कौन सा कंजंक्शन है? सब ऑर्डिनेटिव कंजंक्शन है। सब ऑर्डिनेटिव कंजंक्शन जिस सेंटेंस को जोड़ते हैं उसको बोलते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। तो देखिए ये सेंटेंस अपने पास एक ये रहा, एक ये रहा, और दोनों जोड़ा एंड ने, तो ये वाला स्ट्रक्चर इसको फॉलो कर रहा है। और विच ने अगले सेंटेंस को जोड़ा पूरे को, तो ये वाला कहलाएगा सबऑर्डिनेट क्लॉज। जैसे चाहे वैसे समझ लीजिए, लेकिन आप बार बार देखिए वीडियो तो आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा। उम्मीद आपको सारे तरीके के सेंटेंस समझ में आए होंगे, पसंद आए होंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि मैं शायद ऐसे ही पढ़ाता रहूंगा। अगर आपको सहयोग मिलता रहा कमेंट तो कीजिए, तभी मुझे क्लियर होगा कि हाँ मैं अब नए पैटर्न जो पढ़ा रहा हूँ वो तरीका कैसा है। एक बात और कि मैंने अब की बार व्हाइट बोर्ड लिया है, पिछली बार मैं ब्लैक बोर्ड लिया था। बोर्ड आपको कौन सा पसंद आ रहा है वो भी बताना कमेंट में। तब तक आप लोग जुड़े रहें।